बना है। उस पर में कांग्रेस पार्टी को दिक्कत क्या है?
देखिए दिक्कत कांग्रेस पार्टी को नहीं है देश के आम जन को दिक्कत है। भाजपा ने जो ये नागरिक संशोधन कानून में जो संशोधन किया है नागरिकता कानून में उन्होंने धर्म के आधार पर जो संशोधन किया है उससे दिक्कत है। आपको सबको शरणार्थियों को लेना ही है तो आप सबको लीजिए ना सर्वधर्म को लीजिए। जो वहाँ से प्रताड़ित हैं वो केवल हिंदू ही प्रताड़ित हैं ऐसा नहीं है। अन्य धर्म के मुस्लिम भी प्रताड़ित हैं पारसी भी प्रताड़ित हैं जैन भी प्रताड़ित हैं। तो जो हमारे यहाँ शरण लिए हुए आप सबको लीजिए। जहाँ तक क्या नाम है भाजपा के इस संशोधन की बात है भाजपा ने जो आर्टिकल चौदह है भारतीय संविधान का उसको नज़रअंदाज करते हुए इसमें संशोधन किया। उसमें साफ साफ स्पष्ट लिखा हुआ है कि आप धर्म के आधार पर किसी भी कानून को नहीं बना सकते किसी भी बिल में संशोधन नहीं कर सकते। तो आपको ये धर्म देश को बांटने की राजनीति कर रही है भाजपा धर्म के आधार पर किसी भी कानून का हम कांग्रेस पार्टी समर्थन नहीं करते हैं।
हम्म। एक और समझौता हुआ था 1950 में लियाकत अली और पंडित जवाहरलाल नेहरू का। उसमें उन्होंने कहा था कि आप दोनों देशों का अल्पसंख्यकों का ध्यान रखा जाएगा। भारत तो रख लिया पाकिस्तान नहीं रखा। तो फिर पाकिस्तान के हिंदू और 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 अन्य और अन्य अल्पसंख्यक कहाँ
देखिए इस पे ये जो बात है इसमें हम यूएनओ में इस बात को इस मुद्दे को उठा सकते हैं। हम बहुत जगह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे इस मुद्दे को उठा सकते हैं।
भारत का आंतरिक मामला यूएनओ में उठेगा।
देखिए आंतरिक मामला नहीं है दो दो आ, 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 क्या नाम है स्टेट्स का मामला है दो प्रदेश दो देशों का मामला है।
दो देशों का
नहीं गणराज्य का मामला है स्टेट्स उसको अंग्रेज़ी में कहा जाता है दो प्रदेश दो राष्ट्र का मामला है तो नेशनल पॉलिटिक्स हो गई नेशनल बात हो गई नेशनल लेवल की बात हो गई उसको हम यूएनओ में उठा सकते हैं कि पाकिस्तान अपने अल्पसंख्यकों की क्या नाम है इज़्ज़त नहीं करता उनको नहीं संभाल सकता और उन्नीस सौ पचास का जो समझौता है उसको लेकर हम उस मुद्दे को उठा सकते हैं। लेकिन आप शरण दे देना शरण दे देना ये भी गैर वाजिब नहीं है मैं ये नहीं कह रहा हूँ गैर वाजिब है वहाँ से प्रताड़ित लोग हैं लेकिन आप धर्म के आधार पर शरण मत दीजिए जो वहाँ से प्रताड़ित लोग हैं आप सबको दीजिए। क्या दिक्कत है आपको? आप दस लोगों को देंगे ग्यारह लोगों को दीजिए शरण उसमें क्या दिक्कत है?
अमित शाह ने कहा है कि पाकिस्तान में जो हिंदू सताए जा रहे हैं तो जाएँगे कहाँ?
देखिए हिंदू पॉलिटिक्स और जो धर्म की पॉलिटिक्स है ये भाजपा की पॉलिटिक्स है देखिए जाएँगे कहाँ ये मायने नहीं रखता। जाएँ
क्यों नहीं? नहीं बताइए हिंदू अगर जाएँगे कहाँ?
हमारे यहाँ आए भारत में आए उनका स्वागत है लेकिन केवल हिंदू ही आए इसका स्वागत नहीं है। जो भी वहाँ से प्रताड़ित लोग हैं वो धर्म के आधार पर नहीं होना चाहिए। भारतीय संविधान कहता है कोई भी जो फैसला है देश के कानून है वो हम धर्म के आधार पर नहीं बनाएँगे तो हम धर्म के आधार पर क्यों उनको लेंगे? जो 1985 में हुआ वो भी धर्म के आधार पर नहीं हुआ। जो इंदिरा गांधी ने सॉरी राजीव गांधी ने जिन लोगों को लिया जो नागरिकता कानून में संशोधन हुआ नहीं लिया। दूसरी बात जो कानून की बात रही जैसा कि मैंने कानून पढ़ा है उसमें जो एनआरसी को जब आप एनआरसी से जोड़ के सीएए को देखेंगे तो इसके बहुत सारे नुकसान है।
एनआरसी तो लागू ही नहीं हुआ है
देखिए लागू नहीं हुआ है लेकिन एक सिक्के के दो पहलू हैं एनआरसी और सीए। जब आप सीए जब एनआरसी किया आपने उसमें पंद्रह लाख लोग असंवैधानिक निकले मतलब घुसपैठिए निकले उन्नीस लाख लोग जिसमें पंद्रह लाख हिंदू निकले तो अब आपको अपने वोट बैंक की चिंता सताने लगी। आपने सोचा कि अगर वो पंद्रह लाख हिंदू समाहित हो जाएँगे तो ये हमारा वोट बैंक होगा। आपने सीए ला दिया।
तो आप धर्म की राजनीति कर रहे हैं, अपने वोट बैंक की राजनीति कर रहे हैं और देश को सुलगा रहे हैं। जो ये दंगे हो रहे हैं, ये अपने वोट बैंक पॉलिटिक्स की वजह से बीजेपी ने देश में इतना जो गंदा माहौल है आज उत्पन्न कर दिया है।
महात्मा गांधी को मानते हैं ना? महात्मा गांधी ने क्या कहा था कि अगर हिंदू प्रताड़ित होंगे पाकिस्तान से आ सकते हैं स्वेच्छा से, और भारत के जो मुस्लिम हैं, अल्पसंख्यक मुस्लिम हैं, अगर स्वेच्छा से जाना चाहते हैं, अगर सताए जा रहे हैं तो जा सकते हैं।
बिल्कुल मानते हैं।
तो वही तो हो रहा है।
देखिए वो वो परिवेश, वो समय दूसरा था। आज देश का मुसलमान खुश है भारत में, और वहाँ के अगर मुसलमान वहाँ का हिंदू नहीं, बिल्कुल नहीं जाते हैं, मैं इस कहीं नहीं।
हम्म। नहीं, भारत के मुसलमान तो जाते नहीं हैं। हम्म। हम्म।
लेकिन हमारा विरोध ये नहीं है कि आप हिंदुओं को लें, हमारा ये विरोध है आप धर्म के आधार पे क्यों लोगों को ले रहे हैं।
हम्म।
आप सभी अल्पसंख्यक को लीजिए, आप अल्पसंख्यक के साथ साथ मुसलमान भी जो प्रताड़ित हैं उनको लिए देखिए, पाकिस्तान की स्थिति इस समय बहुत खराब है, वहाँ सभी लोग सताए हुए हैं, केवल मुस्लिम नहीं, वहाँ सिया सताए हुए हैं, पाकिस्तानी सिया से बल, जो लोग खाली बलूचिस्तान की मांग कर रहे हैं वो सताए हुए हैं, आप उनको भी लीजिए।
हम्म। हम्म, जी। हम्म।
तो क्या वहाँ हिंदू ही सताया हुआ है? नहीं, बलूचिस्तान की मांग करने वाला सिया भी सताया हुआ है। तो हमारा कहना सिर्फ मात्र इतना है कि आप धर्म के आधार पर कोई भी कानून में संशोधन ना करिए, पहली बात।
हम्म।
दूसरी बात, जो लोग वहाँ प्रताड़ित हैं आप सबको लीजिए ना।
भारत से बड़ा हिंदू कोई बहुसंख्यक देश तो है नहीं पूरे पूरे विश्व में।
बिल्कुल नहीं है, नहीं है
तो फिर अब पाकिस्तान की मुसलमानों की बात कर रहे हैं, पचपन से संतावन देश हैं मुस्लिम कंट्री, तो तो मुसलमान वहाँ भी जा सकते हैं ना।
जी, बिल्कुल जा सकते हैं मुसलमान, वहाँ जा सकते हैं।
लेकिन हिंदू कहाँ जाएंगे? अगर हिंदू सताए जाएंगे तो हिंदू जाएंगे कहाँ?
लेकिन भारत एक सेकुलर देश है। देखिए मैं आपको करेक्ट करूं, नेपाल भी एक हिंदू राष्ट्र है, नेपाल में भी आप जा सकते हैं, जरूरी नहीं है हमारा ही दिल बड़ा है, हमारा दिल बड़ा है, मैं मानता हूँ भारतवासी होने के नाते हमारा दिल बड़ा है, आप आइए।
हम्म। हम्म।
हमारा विरोध ये है कि आप धर्म के आधार पर किसी कानून में संशोधन ना करिए, अपने वोट बैंक के पॉलिटिक्स के आधार पर इस देश को विभाजित ना करिए, इस देश को बांटिए ना। मेरा हमारा मुद्दा यही।
आपका क्या आपका क्या कहना है इस बिल पर?
मैं तो सीधे एक बात कहूँगा, ये टोटल टोटल हिंदू वोट की राजनीति है।
हम्म।
भाजपा चाहती है कि सौ करोड़ हिंदू हमारे साथ रहे, बाकी पच्चीस तीस करोड़ जो मुसलमान है।
हम्म। पच्चीस करोड़ की राजनीति कांग्रेस कर रही है।
नहीं, पच्चीस करोड़ की कांग्रेस नहीं कर रही है, भाजपा ने शुरू किया है।
हैं।
कांग्रेस चाहती है कि ये धर्म और जाति वाली राजनीति न हो, राजनीति न हो।
हैं। धर्म और जात वाली राजनीति न हो।
हाँ, इन
और कपिल सब सिब्बल का बयान आ रहा है संसद में कि मुसलमानों को डरने की जरूरत नहीं है।
अभी तो आपने इनसे कहा कि आप लोग चौदह जनवरी को दिसंबर को रैली करते हैं, पंद्रह को दंगा हो जाता है।
हम्म। जी।
मैं आपको ये बता दूं, चौदह दिसंबर को जो हम लोगों की रैली थी, हमारी अखिल भारतीय राष्ट्रीय अध्यक्ष सोनिया गांधी, प्रियंका गांधी, उनका एक ही मकसद था, देश में शिक्षा, स्वास्थ्य और रोजगार, महिलाओं पर अत्याचार कम हो।
हम्म।
कतई ये नहीं था कि धर्म के आधार पर हमको वोट दीजिए। ये सिर्फ भाजपा जब सरकार में रहती नहीं रहती है तो दंगा कराती है, सरकार में जब जब आ जाती है तब दंगा कराती है, केवल हिंदू मुस्लिम पोलराइज करने के लिए।
लखनऊ में जो कल उपद्रव हुआ, आंदोलन के नाम पर उपद्रव, मांगी मांगनी चाहिए ठीक है, लेकिन थाना जला दिया जाए, बस जला दिया जाए, ये कौन सा लोकतंत्र है?
वो तो अभी संजय, हमारे वरिष्ठ संजय चौबे जी आपको बताए हैं ना, जो भी जलाया है उसको आप पकड़ के कानूनन सजा दीजिए और जो भी पुलिस वाले दोषी है उनको भी पकड़ के आप सजा दीजिए।
हम्म।
वो सरासर गलत है, चाहे वो प्रशासन की तरफ से हुआ हो चाहे आम नागरिक की तरफ से हुआ। सरकारी संपत्ति को नुकसान करने का किसी का अधिकार नहीं है, बड़ी बनाने में समय लगता है और वो कांग्रेस ने ही बनाया है। कोई मोदी एंड भाजपा संस ने छः साल सात सालों में ये सब संपत्ति नहीं बनाई है।
हम्म।
इसका टोटल बनाने का श्रेय कांग्रेस पार्टी को जाता है, इसलिए हम लोग कांग्रेस से जुड़े हुए हैं और धर्म जात की राजनीति कांग्रेस कभी न की है न करेगी।